हेलो नमस्कार दोस्तों, राजस्थान के बाड़मेर समाचार में आपका स्वागत है। बाड़मेर जिले के चौहटन थाना अंतर्गत kernada गांव में टांके में बेटे के गिरने के चलते मां के खत्म होने वाले मामले ने नया मोड़ पकड़ लिया है। पीहर पक्ष ने ससुराल पर दहेज और खत्म करने का मामला दर्ज करवाया है। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच भी शुरू कर दी है। इधर ससुराल वालों का कहना है कि तीन साल का बेटा खेलते खेलते टांके में जा गिरने के चलते विवाहिता ने बचाने की कोशिश की, लेकिन दोनों नहीं बच पाए। इसी दौरान बाड़मेर सांजटा गांव निवासी जगमाल राम ने रिपोर्ट में बताया है कि बेटी की शादी छह वर्ष पहले कनाडा निवासी जोगाराम पुत्र नाथाराम से हुई थी। शादी के एक साल बाद से ही बेटी का पति जोगाराम, ससुर नाथाराम, सास इमियो व जेठी खेरजा राम दहेज के लिए परेशान करते थे। इसी दौरान कई बार सामाजिक स्तर पर पंच पंचायती भी की गई थी। इसके बाद वो नहीं माने। इसी दौरान मामले की जांच कर रहे चौहटन थानाधिकारी भोटाराम के मुताबिक चतुर के पिता की रिपोर्ट पर दहेज प्रताड़ना और खत्म करने के मामला दर्ज करने के बाद जांच पड़ताल शुरू कर दी है। तो दोस्तों, ऐसी खबरें दिखाना आपको विचलित करना नहीं बल्कि सचेत करना है, ताकि खुद के साथ घटित होने वाली घटनाओं से बचा जा सके। तो दोस्तों, प्रदेश भर की ऐसी खबरों की जानकारी के लिए बने रहिए चैनल के साथ। अगर चैनल से नए जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।